Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ sambhar की ये बहुत ही शानदार रेसिपी। Sambhar मैं आपको बहुत ही कम Ingredients के साथ बनाना बताऊंगी। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। मेरे इस रेसिपी को जानने के लिए आप मेरे इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आइए अब बिना कोई देर किए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। Sambhar बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है आधा किलो आल, जिसे हम Lauki भी बोलते हैं। इसको मैंने छील लिया है और बारीक काट लिया है। एक बड़ी साइज़ का आलू लिया है, इसको भी छील कर काट लिया है। दो मुट्ठी तुअर की दाल ली है मैंने, या यूँ कह सकते हैं कि आधी कटोरी तुअर की दाल ली है मैंने। अब इन सारी सब्जियों को हम एक बड़े से बर्तन में डाल देंगे और इसे दो से तीन बार अच्छे से साफ पानी से धो लेंगे। ये देखिए, मैंने सारी सब्जियों को एक बड़े से बर्तन में डाल दिया है। अब हम इसे दो से तीन बार धो लेंगे। यहाँ पर मैंने एक कुकर गर्म होने के लिए रख दिया है गैस पर। अब इसके अंदर हम डालेंगे दो ग्लास पानी। अब हम पानी में एक बॉईल आने देंगे। हमारे पानी में एक बॉईल आ चुका है। अब हम इसके अंदर ये सारी धुली हुई सब्जियां डाल देंगे जो कि हमने अभी काट कर रखी थी, आल, आलू और तुअर दाल। अब इसके ऊपर डालेंगे हम ये एक चम्मच नमक, एक तिहाई चम्मच हल्दी पाउडर। अब हम इसमें डालेंगे बहुत ही खास इंग्रेडिएंट, वो है ऑयल। जी हाँ, ऑयल। ऑयल डालने से होगा ये कि जब हमारी सब्जियां बॉईल होगी तब हमारे कुकर का पानी जो है वो उफन कर बाहर नहीं निकलेगा। हम इसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे बस। अक्सर हमारे साथ ये चीज़ होती है, जब भी हम सब्जियों को बॉईल करते हैं पानी उफन कर कुकर के ऊपर आ जाता है और हमारा पूरा कुकर और गैस गंदा हो जाता है। ऑयल डालने से ये सब नहीं होगा और हल्दी और नमक डालने से आपकी सब्जियां अच्छे से बॉईल हो जाएगी। अब हम इसका ढक्कन लगाकर पाँच से छः सीटी आने तक इसे अच्छे से बॉईल होने देंगे। सब्जियां बॉईल हो रही है तब तक हम आगे की तैयारी करेंगे। मैंने यहाँ पर एक बड़ी साइज़ का प्याज लिया है, इसको छील लिया है, आधा चम्मच jeera लिया है, एक चम्मच rai ली है, कुछ फ्रेश कड़ी पत्ते लिए हैं, तीन sabut lal mirch ली है, दो लाल टमाटर लिए हैं, ये बहुत ज़्यादा बड़े नहीं हैं, मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। और मैंने यहाँ पर दो बड़ी साइज़ की इमलियाँ ली है, इसको मैंने एक घंटे से पानी में भिगो कर रखा हुआ है। अब हम इन्हें अच्छे से मसल मसल कर इसका पल्प निकाल लेंगे और उसके बाद हम इसे छान कर यूज़ करेंगे।
देखिए, इस तरह से हमें हाथों से मसलना है अच्छे से। देखिए, हमारे कुकर में छः से सात सीटियाँ आ चुकी है। आप देख सकते हैं हमारा कुकर कितना नीट एंड क्लीन है। इसमें से पानी बिल्कुल भी उफन कर बाहर नहीं निकला है, क्योंकि हमने इसमें ऑयल डाला था। अब हम उसे साइड में रख देंगे और उसका प्रेशर नहीं निकालेंगे जब तक वो खुद ब खुद ना निकल जाए, तब तक हम मसाला रेडी करेंगे sambhar का। मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई रख दी है एल्यूमिनियम की गर्म होने के लिए। इसके अंदर हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच ऑयल। ये देखिए, मैंने इसके अंदर एक बड़ा चम्मच ऑयल डाल दिया है। अब हम ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे राई, जीरा, कड़ी पत्ता और ये sabut lal mirch. इन्हें हम थोड़ा सा चटकने देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे ये बारीक कटी हुई प्याज। हमें प्याज को बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ इतना करना है कि इसका कच्चापन निकल जाए और ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए, हमारे प्याज सॉफ्ट हो चुके हैं, ये बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं हुए हैं और हमें करना भी नहीं है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे ये बारीक कटे हुए टमाटर। हमें टमाटर को बहुत अच्छे से पकाना है। इसके अंदर हम इसमें ऐड कर देंगे नमक। हमें नमक बहुत ही ध्यान से ऐड करना है। ये एक छोटी चम्मच नमक डाला है मैंने इसमें, क्योंकि हमने सब्जियों को बॉईल करते हुए भी एक चम्मच नमक उसमें भी ऐड किया था, इसलिए। अब हम इसका ढक्कन लगाकर दो मिनट के लिए टमाटर को सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। ये देखिए, दो मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं हमारे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं, गल चुके हैं। अब हम इसे एक बार अच्छे से हिला लेंगे और चम्मच को उल्टा करके थोड़ा सा और अच्छे से इसे मैश कर लेंगे दबाते हुए इस तरह से। अब इसमें ऐड करेंगे हम एक तिहाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अगर आप तीखा खाते हैं तो दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, इससे कि हमारे मसाले जो है वो अच्छे से पक जाए। हमें इसमें बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डालने होते हैं। ये देखिए, हमारे कुकर का प्रेशर भी खुद ब खुद निकल गया है। अब हम हमारी सब्जियों को चेक कर लेते हैं। हम इसे एक बड़े से बर्तन में डाल देंगे। आप चाहे तो पानी सेपरेट कर सकते हैं, उसके बाद आप इसे sambhar में डाल सकते हैं, क्योंकि हमें इन सब्जियों को बहुत ही अच्छे से मैश करना है। अगर आपको ऐसे प्रॉब्लम आती है पानी के साथ इन्हें मैश करने में, तो आप इसे अलग सेपरेट कर सकते हैं पानी को। उससे पहले हम इसमें ऐड कर देंगे ये इमली का पल्प, इस तरह से जारी से छानते हुए छलनी से, चम्मच की हेल्प से इस तरह से गोल गोल घुमाते जाना है, दबाते जाना है और हमें सारा इमली का पल्प इसके अंदर डाल देना है।
ये देखिए, मैंने सारा इमली का पल्प इसमें डाल दिया है। एक बार हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसे पोटैटो मैशर की हेल्प से अच्छे से मैश करेंगे। अगर आपके पास ये नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसे चम्मच की हेल्प से भी अच्छे से मैश कर सकते हैं। एक बड़े चम्मच की हेल्प से उसे उल्टा करके। आप चाहें तो पानी थोड़ा सा अलग कर लें इन सब्जियों का, उसके बाद इसे अच्छे से मैश कर लें। उसके बाद वापस इसके अंदर पानी को डाल दें। ये देखिए, मैंने इन सबको अच्छे से मैश कर लिया है। इधर हमारा मसाला भी अच्छे से पक चुका है। आप देख सकते हैं हमारा ऑयल सरफेस पर आ चुका है। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ये मैश की हुई बॉइल्ड सब्जियाँ। इसके अंदर हमने इमली का पल्प भी डाल दिया है। ये देखिए, मैंने सारी सब्जियों को इसके अंदर डाल दिया है। अब हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं अभी से इसका कलर कितना प्यारा लग रहा है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे ये एक गिलास पानी। हमें इसे बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, एक गिलास पानी इनफ है हमारे sambhar में। अब हमें इसे पाँच से दस मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पकाना है। सबसे पहले हम इसे पाँच मिनट के लिए ढक्कन लगाकर हाई फ्लेम पर पकाएंगे। ये देखिए, पाँच मिनट हो चुके हैं हमारे sambhar को बॉईल होते हुए। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे sambhar masala. मैंने यहाँ पर किचन एक्सप्रेस का sambhar masala लिया है। आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कोई सी भी ब्रांड का sambhar masala ले सकते हैं। मैं यहाँ पर डालूंगी ये एक चम्मच फुल भर के sambhar masala. आप यहाँ पर दो चम्मच भी डाल सकते हैं। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना आप तीखा खाते हैं, जितने मसाले आप खाते हैं उस हिसाब से। अब हम इसका ढक्कन लगाकर वापस पाँच मिनट के लिए इसे बॉईल करेंगे। ये देखिए, पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हमारा sambhar बनकर बिल्कुल रेडी है। मैं यहाँ पर हरा धनिया नहीं डालूंगी। अगर आप sambhar के साथ हरा धनिया खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें डालें, अदरवाइज़ कोई ज़रूरत नहीं है इसमें हरा धनिया ऐड करने की। मैं यहाँ पर sambhar में हरा धनिया ऐड नहीं करूँगी, मैं नहीं करती हूँ यहाँ पर। आप चाहे तो डाल भी सकते हैं इसमें हरा धनिया। अब हम गैस बंद कर देंगे। हमारा sambhar बिल्कुल रेडी है। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं। पंद्रह मिनट बाद मैं आपको बताऊंगी हमारा sambhar. ये देखिए, पंद्रह मिनट हो चुके हैं। हमारा sambhar पहले से थोड़ा सा और गाढ़ा हो गया है। वाओ, हमारा sambhar कितना अच्छा लग रहा है। आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आप लोगों के लिए इसी तरह की अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लाती रहूँगी।
आप देख सकते हैं हमारे sambhar का टेक्सचर, कलर कितना यम्मी लग रहा है ये। आप इस गर्मा गर्म sambhar को इडली या डोसे के साथ एंजॉय कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर इडली बनाई है। अगर आप मेरी इस इडली की रेसिपी को जानना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैंने ये इडली सूजी से बनाई है, ये बहुत ही शानदार बनती है। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी होता है। बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ। Thank you.